जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे SSC Constable GD भर्ती के अंतर्गत। आप सभी को पता है जो पोस्ट की संख्या है दोस्तों वह आपका बढ़ा दिया गया है और पोस्ट की संख्या लगभग बीस हजार आपका बढ़ाया गया है। आप सभी को पता है पहले आपका वैकेंसी जो था छब्बीस हजार एक सौ छियालीस था और अब दोस्तों बढ़कर यहाँ पे छियालीस हजार छः सौ सत्रह पोस्ट हो गया है। तो लगभग बीस हजार से ज़्यादा पोस्ट यहाँ पे बढ़ाए गए हैं इस बार। और देखिए दोस्तों यहाँ पे आप जानते हैं कि इस बार जो है कितने छात्र का जो है सीबीटी एग्जाम में रिजल्ट रहेगा, क्योंकि देखिए दोस्तों आप सभी को पता है वैकेंसी बढ़ गया है, इसलिए दोस्तों छात्रों की जो संख्या है पासिंग होने के लिए जो संख्या है सीबीटी एग्जाम में जो रिजल्ट रहेगा स्टूडेंट का, उसके भी संख्या अब आपका बढ़ेगा। तो इसके बारे में इस वीडियो में जानेंगे। और इसके अलावा दोस्तों कट ऑफ मार्क्स अब आपका क्या रहेगा और रिजल्ट कब जारी होगा, सभी कुछ आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा SSC Constable GD भर्ती रिलेटेड सभी अपडेट के लिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि अब कितने छात्रों का SSC Constable GD के अंतर्गत रिजल्ट रहेगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे SSC Constable GD के जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन था उसमें 14.4 पैराग्राफ में देखेंगे, इसमें बताया गया था दोस्तों कि पीईटी पीएसटी के लिए जो है शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा टोटल वैकेंसी का, यानी कि the number of total vacancy का जो है एट टाइम्स। देखिए दोस्तों आप सभी को पता है कि पहले छब्बीस हजार एक सौ छियालीस था तो उस समय इसका आठ गुना रिजल्ट आने वाला था, लेकिन अब दोस्तों वैकेंसी बढ़कर आपका छियालीस हजार छः सौ सत्रह हो गया है और इसका आठ गुना करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपका हो जाएगा तीन लाख बहत्तर हजार नौ सौ छत्तीस। देखिए दोस्तों टोटल वैकेंसी का आपका जो है यहाँ पे आप सभी आठ गुना अगर आप मल्टीपल करते हैं तो टोटल आपका तीन लाख बहत्तर हजार नौ सौ छत्तीस जो है कैंडिडेट अब दोस्तों आपका पास होंगे, यानी कि इतने कैंडिडेट का रिजल्ट आने वाला है तीन लाख बहत्तर हजार नौ सौ छत्तीस कैंडिडेट का, और इतने कैंडिडेट पीईटी पीएसटी के लिए जो है शॉर्ट लिस्टेड आपका होंगे। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि अब दोस्तों जो पहले स्टूडेंट था वो दो लाख के आसपास जो है आपका पास होने वाला था, लेकिन अब दोस्तों ये बढ़कर तीन लाख बहत्तर हजार नौ सौ छत्तीस हो गया है। तो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट अब पास होंगे। काफ़ी सारे स्टूडेंट पहले दोस्तों कट ऑफ ज़्यादा हाई जाने के कारण, क्योंकि काफ़ी सारे यूट्यूब चैनल पर आपको बताया गया था कि कट ऑफ पहले काफ़ी ज़्यादा हाई जाएगा क्योंकि वैकेंसी पहले कम था, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट तैयारी भी नहीं कर रहे थे। लेकिन अब दोस्तों स्टूडेंट की संख्या यहाँ पे बढ़ जाएगा। और देखिए दोस्तों यहाँ पे बात करें कट ऑफ की, तो कट ऑफ भी अब आपका कम जाने वाला है, क्योंकि आप सभी को पता है कि वैकेंसी की संख्या बढ़ गया है। पहले इतना वैकेंसी हो गया है, दो हज़ार बाईस में जो भर्ती आया था जिसका प्रोसेस दो हज़ार तेईस में कंप्लीट हुआ था, उसके आसपास अब आपका वैकेंसी हो गया है, छियालीस हज़ार भर्ती हो गया है। तो कटअप भी प्रीवियस ईयर में जो आपका गया था उतना ही कटअप इस बार आपको देखने को मिलेगा, उसी के आसपास दोस्तों कटअप देखने को मिलेंगे। देखिए दोस्तों प्रीवियस ईयर के कट ऑफ क्या गए थे उसके बारे में यहाँ पे आपको थोड़ा देख लीजिए। इस पीडीएफ को हम दोस्तों आप सभी को टेलीग्राम पर और व्हाट्सएप ग्रुप में दे देंगे, आप सभी वहां से देख लीजिएगा। ये प्रीवियस ईयर के जो भर्ती था SSC GD का, उसमें सीबीटी एग्जाम में क्या कट ऑफ गया था उसका ये पीडीएफ है। और इस पीडीएफ में आप लोग देखिएगा कि आपके स्टेट, आपके कम्युनिटी, आपके जो कैटेगरी है उसमें कितना कट ऑफ गया है। जैसे कि एनेक्सर टू में आप देखेंगे यहाँ पे दोस्तों मेल कैंडिडेट का आपको कट ऑफ देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जैसे कि मान लीजिए बिहार स्टेट से कोई कैंडिडेट है, बॉर्डर एरिया से है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से है, तो पहले 82 जो है पॉइंट सिक्स एट आपका कट ऑफ गया था। तो इसी के आसपास इस बार भी आपका कट ऑफ रहेगा, क्योंकि वैकेंसी जो है आपका बराबर हो गया है। पहले भी वैकेंसी आपका पचास हज़ार के आसपास था और इस बार भी दोस्तों छियालीस हज़ार छः सौ सत्रह आपका वैकेंसी है। लगभग आप मानकर चल सकते हैं कि सैंतालीस हज़ार आपका वैकेंसी इस बार भी हो गया है। तो इस बार भी कट ऑफ आपका पहले जितना ही जाने वाला है। तो आपका प्रीवियस ईयर में सीबीटी एग्जाम का जो कट ऑफ गया था आपके स्टेट का, उसी के आसपास आपका कट ऑफ रहेगा। दो चार नंबर का अंतर आपको देखने को मिल सकता है। बाकी दोस्तों पहले आपका छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस जब वैकेंसी था तो उस समय कट ऑफ बताया जा रहा था काफ़ी हाई जाएगा, लेकिन वैकेंसी अब ज़्यादा हो गया है तो कट ऑफ अब आपका लो हो जाएगा। तो दोस्तों आई होप आप समझ गए होंगे, जिस छात्र का कम भी नंबर है, जो कि उम्मीद नहीं किए थे कि मेरा होगा या नहीं होगा, कन्फ्यूजन में थे, तो वैसे छात्र अब भी तैयारी शुरू कर दीजिए, आपका भी रिजल्ट हो जाएगा, क्योंकि वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है। तो प्रीवियस ईयर के कट ऑफ आप सभी को पता भी होगा कि आपके एरिया, आपके स्टेट में क्या गया था, आपके जो कम्युनिटी है उसमें क्या गया था। तो आप अगर नहीं पता है तो दोस्तों इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा, हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे इसे प्रोवाइड करा देंगे और आप इसमें देख लीजिएगा। आप अपने जो है फीमेल का भी आपको मिल जाएगा एनेक्सर वन में, और एनेक्सर जो टू यहाँ पर देखेंगे इसमें मेल कैंडिडेट का state wise, area wise, category wise आपको कट ऑफ मार्क्स यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इतना ही, अगर इससे थोड़ा सा दो चार नंबर अगर आपका ज़्यादा है तो आपका सीबीटी एग्जाम में रिजल्ट हो जाएगा। दोस्तों इसी के आसपास आपका कट ऑफ रहेगा। अब दोस्तों यहाँ पे सवाल है कि रिजल्ट कब आएगा। तो देखिए दोस्तों रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट आप सभी का बहुत जल्द आने वाला है, यानी कि 20 जून के पहले आपका रिजल्ट आ जाएगा। कभी भी रिजल्ट आपका आप जारी किया जा सकता है। देखिए दोस्तों रिजल्ट कभी भी आ सकता है, आज भी आ सकता है, कल भी आ सकता है, कभी भी इसके वेबसाइट पर रिजल्ट आ सकता है। तो रिजल्ट का तो अब टेंशन नहीं लेना है, 20 जून के पहले रिजल्ट आपका 100% आ ही जाएगा। तो दोस्तों बस आप सभी अपनी तैयारी करते रहिए, रनिंग की तैयारी कीजिए, और आप सभी को पता है कि ये आपके लिए गुड न्यूज था, वैकेंसी जो बढ़ा है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।